Hello friends and welcome back to my channel. बिना ब्रेड के सैंडविच बनाएंगे फ्रेंड्स, यस, वो भी घर पे रखे इंग्रेडिएंट के साथ। इतने टेस्टी है कि आप ब्रेड वाली सैंडविच भी भूल जाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक बड़ा सा बोल ले लेंगे और हम ले लेंगे बेसिक इंग्रेडिएंट, वो है गेहूं का आटा। कोई भी कटोरी सेट कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंगली सारे मेजरमेंट ले लीजिएगा। तो यहाँ मैं दो कप गेहूं का आटा डाल रही हूँ क्योंकि आज का लंच मेरा यही है, तो ये चार लोगों के लिए इनफ है इतना। अब यही सेम कटोरी भर के मैं ले लूँगी बारीक सूजी। अगर सूजी आपकी मोटी है तो आप थोड़ा सा उसका पीस के ज़रूर ले लें। तो दो कप गेहूँ के आटे के साथ एक कप सूजी है ना, एकदम इजी मेजरमेंट। अब इसमें हम डालेंगे दही। जी हाँ फ्रेंड्स, दही एक कटोरी, सेम वही कटोरी ले लिया है, एक कप दही डाल देंगे। अगर दही ज़्यादा खट्टी है तो थोड़ा सा आप कम भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जैसे कि मैं इसमें डाल रही हूँ नमक, तो आप स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कर ले। साथ ही मैं इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करूँगी, ये टोटली ऑप्शनल है, है तो डालिए। वैसे चिली फ्लेक्स कैसे बनाते हैं मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है मेरे वीडियो पे। और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड कर लिया है। अब सारी चीज़ों को सबसे पहले मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसका घोल हमें रेडी करना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा ना ही ज़्यादा पतला, एकदम सेमी लिक्विड इसका घोल रेडी करना है। तो जो कटोरी भर के मैंने लिया है वो तीन कटोरी भर के पानी इस पर लगा है फ्रेंड्स, इस टाइप की कंसिस्टेंसी आने में। अब सूजी डाला है तो इसे कवर करके रखना ज़रूरी है, तो दस मिनट के लिए बस इसे कवर करके छोड़ देते हैं ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। चलिए तब तक हम यहाँ स्टफिंग की प्रिपरेशन करते हैं। तो चार उबले हुए आलू ले लिए हैं और इसे मैं फॉक के हेल्प से इस तरह से स्मैश कर रही हूँ। ये देखिए, आपको बिल्कुल भी हाथों से या आपको ग्रेटर से ग्रेट नहीं करना है, इसी तरह से हमें करना है। अब इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं, इसका एक बहुत ही अच्छा और चटपटा मसाला बनाते हैं। तो यहाँ वन ऑनियन, ग्रीन चिलीज, अदरक को चॉप करके ले लिया है। सबसे पहले मैं यहाँ एक बड़ा प्याज को इस तरह से ऐड कर लूँगी। इसमें धनिया डाल देंगे, पुदीना है तो पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। कटी हुई हरी मिर्च और कटा हुआ अदरक डाल दिया है इस तरह से। अब इसमें चाट मसाला दो चम्मच के करीब डाल दूंगी, इससे बहुत ही चटपटा बनेगा फ्रेंड्स हमारा स्टफिंग। इसके साथ ही हम आधा चम्मच काला नमक ऐड कर लेंगे, एक चम्मच के करीब भुना जीरा का पाउडर ऐड कर लेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर लेंगे। वैसे ये आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और नॉर्मल नमक थोड़ा सा डाल देंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंगली आप एडजस्ट कर लीजिएगा। और थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे आधा चम्मच के करीब। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, यानी मसाले भी एकदम बेसिक है, कोई ऐसे खास मसाला नहीं। अब मैंने इसमें एक चम्मच आमचूर पाउडर ऐड कर लिया है। आप चाहे तो इसमें लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं, बट आमचूर पाउडर से टेस्ट इसका बहुत ही बढ़िया आता है। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और क्या हमारी स्टफिंग रेडी है। चलिए बैटर को चेक कर लेते हैं। तो बैटर भी अच्छी तरह से फूल चुका है क्योंकि इसमें सूजी डाली थी। अब आपको इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखिए, ताकि इसमें एयर ऑक्यूपाई हो जाए और एकदम फ्लफ़ी और लाइट हमारा बैटर बन जाए। तो अगर आपको लगे कि गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी और डाल दीजिएगा। तो बैटर यहाँ रेडी है, मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। दो कप के करीब मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है। तो जब आपको बनाना है तब आपको इसमें सोडा या इनो ऐड करना होगा। तो मैं आज इसमें इनो ऐड करूँगी ताकि अच्छी तरह से फूल सके। और इसका टेस्ट इतना अमेजिंग है ना फ्रेंड्स, बिलीव मी। आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ इनो डाला है। आप चाहे तो इनो डालने के टाइम पे थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं इसे एक्टिवेट करने के लिए, बट इसकी कंसिस्टेंसी इस टाइप की चाहिए, देख सकते हैं आप। और एकदम लाइट और फ्लफ़ी ये हो चुका है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ इस तरह का सैंडविच मेकर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक सैंडविच मेकर है उसमें भी आप इसको बना सकते हैं। तो इस ये वाला एकदम सस्ता आता है फ्रेंड्स, मैंने डीमार्ट से लेके आया है, सिर्फ वन नाइन्टी नाइन का ये आया है। और इसकी क्वालिटी कैसी है अभी आपको देख के ही पता चल जाएगा फ्रेंड्स। तो मैं इसे फर्स्ट टाइम ही आज यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से, और इसमें बहुत ही अच्छा शेप आता है। तो जो भी शेप का आपका सैंडविच मेकर है ना, वही शेप की आपकी सैंडविच बनेगी। तो यहाँ मैं पहले ये बैटर को ऐड करूँगी। बैटर की कंसिस्टेंसी देखिए, आप चाहे तो थोड़ा सा और भी पतला ये बैटर कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से इसको अच्छी तरह से फैला देंगे पहले। और अब हमने जो स्टफिंग बनाई थी उसका एक गोला बना देंगे और उसकी पेटिस जैसे बना देंगे इस तरह से, और इसके ऊपर हम इसको रख लेंगे। तो जब गीला गीला है तभी आपको रखना है और अभी लो फ्लेम पे ही आपको इसको बनाना है। इस तरह से सेट कर लेंगे और ऊपर से थोड़ा सा बैटर और लगा देंगे। ये देखिए, आप चाहे तो बैटर के अंदर ही खूब सारे वेजिटेबल्स डाल के भी इस तरह से बना सकते हैं, या आप, मैंने जैसे सैंडविच बोला है इसलिए मैं अंदर आलू की स्टफिंग रख रही हूँ और इस तरह से मैं आपको प्रेजेंट कर रही हूँ। अदरवाइज़ आप बैटर के अंदर सारे वेजिटेबल को ऐड कर लीजिए, सारे मसाले ऐड कर लें और इस तरह से सैंडविच आप बना दें। ऊपर से थोड़ा सा ऑयल या बटर लगा लूँगी और इसको बंद कर लेते हैं। और दोनों साइड हम लो फ्लेम पे अच्छी तरह से इसे सेकेंगे, बिल्कुल भी फ्लेम हाई नहीं करिएगा, लो फ्लेम पे ही सेकेंगे तो इसके रिजल्ट्स एकदम परफेक्ट मिलेंगे। ये देखिए एकदम आराम से निकल रहा है, यानी जो मेरी टेंशन थी ना वो ख़त्म हुई। तो इस टाइप के सैंडविच मेकर भी आराम से काम करते हैं। ये देखिए एकदम बढ़िया दोनों साइड मैंने सेक लिया है और अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है और अच्छी तरह से क्रिस्प हुआ है। इसी तरह से मैं दूसरा भी यहाँ बना लेती हूँ। ये देखिए इसको भी मैं दोनों साइड अच्छी तरह से उलटते पलटते आपको लो फ्लेम पे करना होगा और आप चाहे तो ऊपर से थोड़ा बटर या घी या ऑयल लगा सकते हैं। तो यहाँ मेरी सैंडविच बनके रेडी है, वो भी विदाउट ब्रेड है ना, बहुत ही हेल्दी ऑप्शन। ऊपर से इस तरह से बटर ज़रूर लगाए सर्व करने के टाइम पे और गर्मा गर्म ही इसे एंजॉय करें। लग रहा है ना एकदम टेम्पटिंग, सच बताना मुंह में पानी आया कि नहीं। ये देखिए एकदम ब्रेड की तरह लगेगा, टेस्ट भी वैसा ही लगेगा और बच्चों को आप उल्लू बना सकते हैं इस तरह से, और हेल्दी ऑप्शन भी आप बच्चों को खिला सकते हैं, है ना, बहुत ही टेस्टी। अब आप बोलोगे आपके पास सैंडविच मेकर नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, छोटा सा पैन या तड़का पैन में भी आप इसी तरह से बना सकते हैं। बैटर डालिए, ऊपर से स्टफिंग रखिए, ऊपर से और बैटर डालिए और आपका ये सैंडविच बनके रेडी हो जाएगा। बस शेप सैंडविच का नहीं रहेगा, गोल रहेगा, बट स्टफ ब्रेड ये भी कहलाएगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप बिना ब्रेड के भी ब्रेड सैंडविच बना सकते हैं। हेल्दी वर्जन है फ्रेंड्स, तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए इसको कट कर लेती हूँ। ये देखिए एकदम बढ़िया और टेम्पटिंग हमारा ये आज का लंच मेरा रेडी है फ्रेंड्स। मैं तो यही एंजॉय करने वाली हूँ। इतनी क्वांटिटी चार लोगों के लिए सफिशिएंट है। ये देखिए आपको स्ट्रीट स्टाइल की डेफिनेटली याद आएगी। चलिए मैं तो जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। आप लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.